Chapter force and law of motion start करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो ये स्टार्ट हो रहे हैं क्वेश्चन 19 से। Explain why it is easier to stop a tennis ball than a cricket ball moving with the same speed. दो बॉल हैं, एक है टेनिस बॉल और एक है क्रिकेट बॉल, दोनों की स्पीड जो है वो सेम है। तो पूछा है कि टेनिस बॉल को स्टॉप करना आसान क्यों है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे स्पीड सेम है ना, लेकिन टेनिस बॉल जो होती है उसका मास कम होता है, क्रिकेट बॉल जो होती है उसका मास ज़्यादा होता है। तो जिस चीज़ का मास ज़्यादा होता है उसका momentum भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो अगर momentum ज़्यादा है तो जिसका momentum ज़्यादा है उसको स्टॉप करने के लिए ज़्यादा force चाहिए, ठीक है। तो टेनिस बॉल हल्की है as compare to cricket ball, उसका मास कम है तो उसका, उसको स्टॉप करने के लिए force भी क्या चाहिए होगी, कम चाहिए होगी। तो आंसर है since the speed of both the ball is same, दोनों की स्पीड सेम है, the momentum of cricket ball will be higher due to its mass being greater than mass of tennis ball. जो क्रिकेट बॉल है उसका momentum ज़्यादा होगा, उसके मास ज़्यादा है इसलिए टेनिस बॉल से, ठीक है। So less force is required to stop a tennis ball than to stop a cricket ball, इसलिए टेनिस बॉल को स्टॉप करने के लिए कम force चाहिए होगी as compare to stop a cricket ball. Cricket ball को स्टॉप करने की कंपेयर में टेनिस बॉल को स्टॉप करने के लिए जो force लगेगी वो कम लगेगी। Second question, question number 20, explain the meaning of the following equation. P is equal to M multiply V, where symbols have their use, usual meanings. तो P is equal to M into V, इस इक्वेशन का क्या मतलब है? इसका मतलब है द जो momentum है किसी बॉडी का वो किसके इक्वल होता है, उस बॉडी के मास और वेलोसिटी के प्रोडक्ट के। The momentum of a body is defined as the product of its mass and velocity. जहां पर P शो करता है momentum, ठीक है, M है mass of the body and V is velocity of the body. 21 question, explain how a karate player can break a pile of tiles with a single blow of his hand. बताना है कि कराटे प्लेयर जो होता है वो बहुत सारी टाइल्स रखी हैं ऐसे, उनको एक ब्लो में तोड़ सकता है, क्यों, कैसे? The karate player is able to break so many tiles because he strike the tiles with his hand very very fast. क्योंकि वो जब स्ट्राइक करता है इन टाइल्स को बहुत तेज लेके आता है अपने हैंड्स को और इन पे मारता है, स्ट्राइक करता है, ठीक है। जब वो बहुत तेज लेके आता है तो उसकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, तो वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है तो लार्ज momentum प्रोड्यूस होता है, producing an, an extremely large momentum, ठीक है। तो ये लार्ज momentum क्या करता है, this large momentum of his hand is reduce to zero in a very short time, और ये लार्ज momentum जो है वो बहुत कम टाइम में जीरो हो जाता है, ठीक है। तो इसके कारण एक बहुत ज़्यादा force जो है वो इन टाइल्स पर लगती है जो सफिशिएंट होती है इनको ब्रेक करने के लिए, इन टाइल्स को तोड़ने के लिए सफिशिएंट होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, calculate the momentum of a toy car of mass 200 gram moving with the speed of 5 metre per second. हमें momentum निकालना है, टॉय कार का मास गिवन है इसका 200 ग्राम और स्पीड है यानी वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, momentum फाइंड करना है तो P is equal to M into V, ये फॉर्मूला होता है momentum कैलकुलेट करने का। अब हम मास जो है उसको ग्राम से केजी में चेंज करेंगे, तो 200 ग्राम को जब केजी में चेंज करेंगे तो डिवाइडेड बाय 1000 कर देंगे। ठीक है, 200 डिवाइडेड बाय 1000 ये बन जाएगा केजी में। और वेलोसिटी चाहिए होती है मीटर पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में ही गिवन है। ठीक है, इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल कर दी, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, इस फाइव से वाला फाइव कैंसिल हो गया तो क्या आया 1। तो momentum is 1 KG metre per second. अब देखिए twenty third question, what is the change in momentum of a car weighing 1500 KG when its speed increases from 36 kilometre per hour to 72 kilometre per hour uniformly. तो मास हमें गिवन है 1500 केजी। ठीक है, ये स्पीड थी, इससे ये स्पीड हो गई, तो u है 36 kilometre per hour, metre per second में चेंज कर देंगे, मल्टीप्लाई फाइव अपॉन एटीन, एटीन टू जो थर्टी सिक्स, ये हो गया 10 मीटर पर सेकेंड। V हो गई, फिर इससे ये हो गई स्पीड, तो फाइनल हो गई 72 किलोमीटर पर आवर, इसको भी मीटर पर सेकेंड में चेंज कर देंगे तो 72 मल्टीप्लाई फाइव अपॉन एटीन, एटीन फोर जो सेवेंटी टू, फोर फाइव जो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। ठीक है, इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी को हमने मीटर पर सेकेंड में चेंज कर लिया। अब हमें निकालना है change in momentum. Change in momentum क्या होगा, M V minus M U, U ऐसा बना लीजिए, M V minus M U. ठीक है, यह है फाइनल momentum और यह है इससे पहले वाला momentum, इनिशियल momentum. ठीक है, तो इन दोनों का चेंज जो है वो होगा चेंज इन momentum. तो देखिए इसमें से हम एम कॉमन ले सकते हैं, तो ब्रैकेट में आएगा v माइनस यू। तो मास कितना है 1500, v है 20, u है 10, तो 1500 मल्टीप्लाई 20 माइनस 10, 10 हो गया, तो ये बन गया 15,000। ठीक है, change in momentum is 15,000 KG metre per second.
Next question, question number 24, a body of mass 25 kg, mass given है 25 kg, has a momentum of 125 kg metre per second. Momentum given है, पी से शो करते हैं momentum को, 125 kg metre per second. Calculate the velocity of the body, V हमें कैलकुलेट करनी है। तो P is equal to M into V, ये फॉर्मूला होता है। तो V क्या हो जाएगा, V is equal to momentum upon mass, velocity is equal to momentum upon mass. तो V is equal to momentum 125 kg metre per second, mass 25 kg, ठीक है। तो ये हो जाएगी, केजी से केजी कैंसिल हो जाएगा, 125 को 25 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 5, तो वेलोसिटी आ गई 5 metre per second. Twenty fifth question, calculate the momentum of the following. A part है, an elephant of mass 2000 kg moving at 5 metre per second. तो मास हमें गिवन है एलिफेंट का 2000 केजी, वेलोसिटी गिवन है v 5 मीटर पर सेकेंड, तो momentum होता है m इंटू वी, यानी 2000 केजी मल्टीप्लाई 5, ये हो जाएगा ten thousand, 10,000 KG metre per second, ठीक है। सेकेंड पार्ट देखिए, a bullet of mass 0.02 KG, mass हमें गिवन है 0.02 केजी और वेलोसिटी 400 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, वेलोसिटी है 400 मीटर पर सेकेंड। तो momentum is equal to mass into velocity, तो मास रखा 0.02 और वेलोसिटी 400, तो इन दोनों का प्रोडक्ट आ गया फोर टू जा एट, एट हंड्रेड और दो डिजिट बाद डेसिमल, यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा, तो इट मीन्स हम केवल 8 लिख सकते हैं, 8 केजी मीटर पर सेकेंड।